Hello everyone, welcome to SFDC Madhukar. My name is Ashish Madhukar. I have total 5+ year experience in a Salesforce ecosystem and 8 years Salesforce certified and 2 years Copado. So today our topic is what is SOQL query. तो आज हम जानेंगे कि SOQL query क्या होता है और उसको कैसे हम यूज करते हैं अपने Apex में। तो चलते हैं आज के एजेंडा पे बिना वेस्टिंग टाइम। तो आज का जो हमारा एजेंडा है कि what is SOQL query क्या होता है, then use the query editor, query editor क्या होता है और क्यों यूज करेंगे और कैसे यूज करेंगे बेसिकली, और ये कैसे हमें बेनिफिट होता है अपने Apex की कोड को रनिंग करने के लिए और अपने को कम जो भी रिक्वायरमेंट हो उसको अचीव करने के लिए, और कैसे अपने SOQL query को वेरीफाई करेंगे कि जो रिजल्ट आ रहा है वो सही आ रहा है नहीं आ रहा है। Then basic SOQL query syntax, तो बेसिक जो SOQL query का सिंटैक्स क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। Then filter query result with condition, तो जब भी हम कोई डेटा फेच कर रहे हैं अपने salesforce में, उसमें कंडीशन कैसे लगा सकते हैं हम उसके बारे में बात करेंगे। Then order query result, फिर हम क्वेरी ऑर्डर के रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपको कोई डेटा आ रहा है तो आपको स्पेसिफिक उस ऑर्डर में चाहिए, जैसे created by date, last modified date के बेसिस पे चाहिए, या कोई नेम है उसको सॉर्टिंग करके चाहिए, उस ऑर्डर में चाहिए, तो जिस ऑर्डर में चाहिए आपको डेटा वो फील्ड का यूज करके हम वहाँ पे ऑर्डर बाई का डेटा करके ले आएंगे। तो वो भी कैसे करेंगे वो भी उसके बारे में बात करेंगे। Then limit the number of records return, तो जो भी रिकॉर्ड्स होता है वो अगर आपको लिमिट लगाना है कि मुझे इतने ही रिकॉर्ड चाहिए तो वो भी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। Then combine all the piece of together, basically जो हमारा SOQL query है ऊपर जो भी कंडीशन है, ऑर्डर बाय है, लिमिट है, उनको सारा कंबाइन करके कैसे जो SOQL query use करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। Then access variable in SOQL query, तो कोई भी वेरिएबल जिसे हम LWC component use करते हैं और कंपोनेंट यूज करते हैं, तो वहां से जो भी वेरिएबल जो यूजर टाइप करता है डेटा, उस वेरिएबल को हम कंडीशन में कैसे पास करके और कंडीशन बेस पे हम SOQL query का रिजल्ट गेट करेंगे वेरिएबल को बाइंड करके, उसके बारे में भी हम देखेंगे कैसे यूज करते हैं। Then उसके बाद हम डेमो, तो उसी डेमो में भी सारा देखेंगे वन बाय वन करके, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे और क्या है हमारा what is SOQL query. तो SOQL query क्या होता है, to read a record from Salesforce you must write a query. जो भी हमको, जब भी हमें SQL के जो भी हमें रिकॉर्ड रीड करना है salesforce से, तो हमें SOQL query लिखना पड़ता है, ठीक है। जो भी SQL को इसमें भी हमारे पास जो भी जो salesforce का लैंग्वेज होता है क्वेरी का, वो दो होता है, एक SOSL होता है, एक SOQL होता है। तो SOSL हम बाद में पढ़ेंगे, पहले SOQL पढ़ते हैं, ठीक है।
तो then Salesforce provide the Salesforce Object Query Language SOQL in a short that you can use to read saved record. SOQL is similar to the standard SQL language, but it is customized for the Lightning platform. तो जो भी हमारा SQL query होता है वो हमारा सेम एकदम स्टैंडर्ड जो फॉर्मेट होता है हमारा SOQL का, ठीक है, उसी को हम यूज फॉर्मेट को यूज करते हैं अपने Apex में SOQL, बस उसको हम लाइटनिंग फॉर्म में कस्टमाइज कर लेते हैं, ठीक है। Then because Apex has direct access to the Salesforce record that are stored in the database. तो जो भी हमारा Salesforce होता है और सेल्स की क्या होता है, जो salesforce CRM है उसमें जो डेटाबेस है उसी में कंबाइंड होता है। तो जो भी हमारा salesforce का होता है उसका डेटाबेस डायरेक्ट एक्सेस होता है, तो हम SQL से डायरेक्टली उसकी डेटा फेच कर लेते हैं और यूज कर लेते हैं, इसलिए हमें इजी टू फेच होता है जो डेटा उसकी SQL result लेने में। जब आप कोई जावा या कोई अदर लैंग्वेज यूज करते हो तो वहाँ पे आपका उसकी डेटाबेस जो भी हम अलग डेटाबेस यूज करते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट SQL हो गया, ओरेकल हो गया, तो ये सब डेटाबेस है। तो हम वहां से उसे कनेक्टिविटी करते हैं, वहां पे डेटा सेव करते हैं और वहीं से डेटा फेच करते हैं। बस Salesforce में ऐसा नहीं होता है। Salesforce में हमारे पास डायरेक्टली एक्सेस होता है डेटाबेस का, तो हम डायरेक्टली ही डेटा वहां से फेच कर लेते हैं, हमें कोई अलग से कनेक्टिविटी नहीं करनी होती है डेटाबेस से, ठीक है। Then you can embed SOQL query in your Apex code and get result in a straightforward fashion. तो क्योंकि हमें डायरेक्टली डेटाबेस का एक्सेस होता है तो हम डायरेक्टली अपने Apex में SOQL query लिख के उसको रिजल्ट गेट कर सकते हैं। When SQL query is embedded in Apex, तो आप जब भी चाहो उसको SQL query इसमें Apex में लिखोगे, आपका डेटा अगर वो कंडीशन आपने कुछ लगाया है या आपका उस ऑब्जेक्ट में डेटा है तो आपका प्रॉपरली आपके Apex में रिटर्न कर देगा। ओके, then बात करते हैं यूज the query editor. तो query एडिटर क्या होता है पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं हम। तो the Salesforce developer console provide the query editor console which enable you to run your SOQL queries and view result. The query editor provides a quick way to inspect the database. It is a good way to test your SQL queries before adding them to your Apex code. When you use this query editor, you must supply only the SQL statement without the Apex code that surround it. तो जब query editor क्या होता है कि जो भी हम SQL query अपने Apex में कोड में लिखने जा रहे हैं, ठीक है, तो अगर आपको पता है कि हमारा SQL query सही है तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो Apex code में, बट आपको लगता है कि हो सकता है इसमें मेरा कुछ मिस्टेक है या फिर डेटा शायद ना आए प्रॉपरली, तो आप उसको Apex code में लिखने से पहले आप query editor में उसको टेस्ट कर लीजिए कि क्या वो चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो मैं चलता हूँ अपने डायरेक्टली salesforce ऑर्ग में और query एडिटर के बारे में बात करते हैं, ठीक है।
तो ये मेरा salesforce ऑर्ग है। यहाँ पे आपको सेटअप पे क्लिक करना है, then developer console. Developer console पे जाने के बाद आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आता है। अगर आप नीचे जैसे आप पहली बार ओपन करोगे तो आपको ऐसे दिखेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे जो एरो बटन है इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपके पास इतने सारे टैब होते हैं। तो एक टैब होता है लॉग, तो लॉग में जितने भी आप Apex क्लास आपका रन करता है वो लॉग दिखते हैं। टेस्ट में अगर आप टेस्ट क्लास जब रन करते हो तो उसमें टेस्ट आपका पास हुआ या फेल हुआ वो यहाँ पे दिखता है। Then check points, अगर आपने डेटाबेस डॉट इंसर्ट या आपने जब लगाते हैं तो वहाँ पे हम कुछ चेक पॉइंट जो होता है चेक पॉइंट वो जब लगाते हैं तो उसकी ट्रैकिंग करने के लिए हम यहाँ से उसको देख सकते हैं। Then उसके बाद व्यू स्टेट, यहाँ व्यू स्टेट में आपका जो भी डेटा आ रहा है, जो भी आपने कोई रन किया वो उसका स्टेट क्या है, फेल है, पास है, जो भी वो देखना चाहते हैं। प्रोग्रेस की बात करें तो यहाँ पे जो भी आपका जो भी रन कर रहा है, जैसे आपने कोई SOQL query run किया तो वहाँ पे प्रोग्रेस में मतलब यहाँ पे सारे डिप्लॉयमेंट होता है, तो यहाँ पे दिखाता रहता है कि वो पेज फिनिश हो गया कि अभी कंप्लीट चल रहा है। तो यहाँ से आप ऑल कैंसिल भी कर सकते हो। प्रॉब्लम है, कोई एरर आता है तो आपके प्रॉब्लम दिखाता है। Then बात करते हैं query एडिटर। तो यह होता है हमारा query एडिटर। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं query एडिटर, जो भी हमारा SOQL query होता है यहाँ पे लिखते हैं और डायरेक्टली हमारा डेटा यहाँ पे शो हो जाता है, उसके एक विंडो ओपन हो जाती है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं query एडिटर। यहाँ पे हम query एडिटर टाइप करते हैं और यहाँ पे हमारे पास आता है एग्जीक्यूट। अगर आप टूलिंग एपीआई भी यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे इसी में आप SOQL query यहाँ पे use tooling API check box पे चेक कर दोगे तो आपके पास एग्जीक्यूट करोगे तो टूलिंग एपीआई भी उसी में यूज कर सकते हो, एग्जीक्यूट करेगा। ठीक है, अब चलते हैं बेसिक सिंटेक्स की बात करते हैं हम। तो हमारा है यहाँ पे salesforce का बेसिक SOQL syntax. तो बेसिक सिंटेक्स क्या होता है, जिसे सेलेक्ट फील्ड मतलब जो भी फील्ड का नाम है वो, फ्रॉम then object का नाम, then अगर आप कोई वेयर कंडीशन लगाना चाहते हो वेयर क्लॉज, तो वहां पे हम उसके बाद वेयर क्लॉज कंडीशन लगा के यूज कर सकते हैं। अगर एग्जांपल में देखोगे तो यहाँ पे हमने दिया है select ID name from account where name equal to test. तो अपने query एडिटर में आते हैं, यहाँ पे सेम मैं वही करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेलेक्ट, ओके, यहाँ पे ID comma name from account. ठीक है, अब यहाँ पे एग्जीक्यूट पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे यहाँ पे मैंने एग्जीक्यूट पे क्लिक किया, देखिए यहाँ पे मेरा ऑब्जेक्ट नेम गलत हो गया इसलिए दिखा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मेरे पास डेटा आ रहा है। ठीक है, बेसिकली अब यहाँ पे जो डेटा आ रहा है मेरा यहाँ पे SOQL query, ओके, तो अब जो यहाँ पे मेरा डेटा है, देखिए यहाँ पे तो डेटा आ ही रहा है। अब ये ना मेरा यहाँ पे आईडी आ रहा है, यहाँ पे नेम आ रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं अपने नए बेसिक पे, उसके बाद फिर बात करेंगे हम, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम अपने इसमें न्यू टैब पे आते हैं यहाँ पे, then filter query result with condition, ठीक है। तो मैंने आपको कंडीशन के लिए बताया। तो यहाँ पे जो कंडीशन है हमारा, अगर हम यहाँ पे जब कंडीशन यूज करेंगे तो यहाँ पे हम बात करते हैं filter query result with condition. If you have more than one account in org then we will all the return. If you want to limit the account return to account that fulfill a certain condition, you can add this condition inside the where clause. तो आपके पास अगर आप कोई कंडीशन नहीं लगाते हो, जैसे मैं यहाँ पे आऊँ तो यहाँ पे मैंने कोई कंडीशन नहीं लगाया है, तो जितने भी मेरे अकाउंट इसमें डेटा है वो सारा आ रहा है। ये ऑब्जेक्ट कोई भी हो सकता है, यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आप लिखोगे और जो फील्ड इसमें होगा वही आपका डेटा यहाँ पे आएगा हमेशा, ठीक है। देखिए मेरे कॉन्टैक्ट्स में अभी कितने हैं, 43 रिकॉर्ड्स हैं, तो 43 रिकॉर्ड आ रहे हैं, ठीक है। अब मेरे पास, मैं चाहता हूँ कि सिर्फ जो टेस्ट वाला है जिसमें नेम टेस्ट है सिर्फ वही आना चाहिए, तो यहाँ पे लगाइए where, okay, name equal to, यहाँ पे जब सिंगल कोट्स लिखते हैं दादे का डेटा जब पास करते हो तो यहाँ पे मैं दे दिया टेस्ट। अब मैंने यहाँ पे इसको किया एग्जीक्यूट, तो अब मेरे पास जो भी सिर्फ जिसका नेम सिर्फ टेस्ट है वही रिकॉर्ड आएगा और कोई नहीं आएगा। अगर मैं यहाँ पे कुछ और दे दूंगा तो वहाँ पे और भी देगा, ठीक है। आगे हम ऐसा भी कर सकते हैं कि मतलब सिर्फ जो टेस्ट जिसमें जिसमें कंटेंट्स करते, तो आगे हम उसमें अभी SOQL query का 2-3 सेशन चलेगा तो उसमें हम और बात करेंगे, वाइल्ड कार्ड कैसे कॉल करते हैं वो सारी चीजें बात करेंगे लाइक कीवर्ड का यूज करके, ठीक है। तो ये मेरा वेयर कंडीशन लगा के हम ऐसा यूज कर सकते हैं। ओके, then बात करते हैं हम अपने इस पे नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड की बात करूं मैं तो यहाँ पे मेरा है order query result. Okay, order query result की बात करते हैं। इसमें क्या होता है कि when query execute it return the record from the Salesforce in a no particular order. So you want really on the order of record in a return array to be the same each time the query is run. You can however choose to sort the return record set by adding an order by clause and specifying the field by which the record set should be stored. तो जैसे कि आप जो भी अभी अभी आपने जो यूज किया तो उसमें कोई ऑर्डर डिफाइन अभी नहीं है कि किस ऑर्डर में आएगा, क्या होना चाहिए। तो आप चाहते हो कि हर बार जब भी रिकॉर्ड मेरा आए वो हमेशा उसी ऑर्डर में आना चाहिए, वो चेंज ना हो, तो आप वहां पे अपना ऑर्डर बाय लगा सकते हो। ठीक है, अब ऑर्डर बाय लगाने के लिए आपको क्या करना है उसमें, तो हम चलते हैं डायरेक्टली SOQL query पे ही चलेंगे अपने query एडिटर पे, और वहीं पे अपना SOQL query को यूज करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जैसे मैंने इसको भी कंडीशन हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे एक दो फील्ड और ऐड कर लेता हूँ, जैसे ऐड कर लेता हूँ क्रिएटेड डेट। ठीक है, और यहाँ पे मैंने एग्जीक्यूट कर दिया। ठीक है, यहाँ पे दो हो गया, सॉरी। ठीक है, क्रिएटेड डेट। ठीक है, क्रिएटेड डेट की फील्ड नहीं सही है I think. Okay, मैं इसको देता हूँ यहाँ पे क्रिएटेड डेट, ये भी नहीं सही दिखा रहा है। ओके, I think यहाँ पे ऑब्जेक्ट चेंज करते हैं एक बार हम। ओके सॉरी, यहाँ पे कंडीशन गलत लगा दिया ना, इसीलिए क्रिएटेड डेट वेयर कॉल भी हम हटा देते हैं ना यहाँ पे, तब रन करेगा वो, मैंने वो भूल गया था इसीलिए वो दिखा रहा था एरर। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मेरे पास आईडी आ रहा है, नेम आ रहा है, क्रिएटेड डेट आ रहा है। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे डेट 10 9 ऐसे करके आप चाहिए उसको चाहिए, या आप चाहते हो यहाँ पे देखिए सारा इसके salesforce पहले आ रहा है, टेस्ट टेस्ट टू ऐसे करके आ रहा है। आप चाहते हो कि ऑर्डर में डेटा आए, तो मैं समझ पहले मैं ऑर्डर बाय नेम कर देता हूँ। तो यहाँ आपको लिखना है ऑर्डर, ठीक है, किस में करना है ऑर्डर बाय, मैंने नेम कर दिया। अब इसके बाद अगर आप कुछ भी पास नहीं कर सकते हो, असेंडिंग या डिसेंडिंग पास नहीं करते हो, तो बाय डिफॉल्ट असेंडिंग होता है। अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो देखिए यहाँ पे ए से स्टार्ट हो रहा है पहले, then B वाले रिकॉर्ड स्टार्ट हो रहे, then सी होता तो सी से भी आता, फिर D E F G H ऐसे करके। ठीक है, बट अगर यहाँ पे आप ए एस सी कर दोगे तो भी वो आपका सेम ही होगा, मतलब असेंडिंग ऑर्डर। बट अगर आपको चाहिए कि नहीं डिसेंडिंग में आना चाहिए तो यहाँ पे आपको डिसेंडिंग लिख देना है डेस्क, तो आपका क्या हो जाएगा डिसेंडिंग ऑर्डर। तो यहाँ पे जो लास्ट वाला वर्ड होगा अल्फाबेटिकल का, उससे स्टार्ट होता है। ठीक है, अब आपको चाहिए यहाँ पे क्रिएटेड डेट, जैसे अब ऑर्डर बाय हटा दिया आपने, आपको चाहिए यहाँ पे क्रिएटेड डेट।
तो यहाँ पे क्रिएटेड डेट लगा दो। तो बाय डिफॉल्ट मैंने क्या बताया होता है आपका असेंडिंग ऑर्डर। तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट हो रहा है 9 जून से पहले आ रहा है, उसके बाद फिर सारा रिकॉर्ड आ रहा है। बट आपको चाहिए कि नहीं, जो रिसेंट क्रिएट हुआ वो पहले आना चाहिए, तो आप उसमें डिसेंडिंग ऑर्डर भी लगा सकते हो। तो यहाँ क्या होगा आपका जो पहले रिकॉर्ड अभी रिकॉर्ड रिसेंटली हो वो क्रिएट पहले होगा, उसके बाद नीचे सारे आएंगे ओल्ड रिकॉर्ड। तो ऐसे करके आप ऑर्डर बाय लगा सकते हो। ओके, चलते हैं अपने पीपीटी पे और आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट। उसके बाद हमारा है limit the number of record return. So you can limit the number of record return to an arbitrary number by adding the limit n clause, where n is the number of record you want to return. तो जो भी हमारा एक वर्ड है कीवर्ड लिमिट और n, n का मतलब वही कि नंबर ऑफ कितने रिकॉर्ड आपको चाहिए बेसिकली, 1 2 5 10 100 5000, जो भी आपके पास रिकॉर्ड होंगे उतना जो भी लिमिट लगाना चाहते हो उतने ही रिकॉर्ड उसमें आएगा, ज्यादा नहीं। ठीक है, अब कैसे, अगर इसे मेरे पास यहाँ पे अभी रिकॉर्ड आ रहा है और मैं यहाँ पे लगाना चाहता हूँ लिमिट, ठीक है, तो मैं लगाता हूँ 2, सिर्फ 2 रिकॉर्ड आना चाहिए, तो सिर्फ यहाँ पे 2 ही रिकॉर्ड आएगा, उससे ज्यादा रिकॉर्ड नहीं आएगा हमारे से। ठीक है, आप Apex कोड भी जब लिखोगे उसमें भी ऐसे आपको क्या करना है, सेम जब आप पास करेंगे, जब Apex में भी करेंगे तो उसको भी देखोगे तो ये हमारा क्वेरी एडिटर है, अभी हम टेस्ट कर रहे हैं अपने क्वेरी की कैसा चलेगा मेरा। तो यहाँ पे मैंने अगर 20 कर दिया तो सिर्फ मेरे पास 20 ही रिकॉर्ड आएंगे और सारे रिकॉर्ड नहीं आएंगे इसमें, टोटल 20 रिकॉर्ड आएंगे। तो ये लिमिट आप स्पेसिफाई कर सकते हो कितने रिकॉर्ड मेरे पास आना चाहिए। ओके, तो ये था आपका लिमिट कीवर्ड। Then अब बात करते हैं कंबाइन ऑल पीस टुगेदर, मतलब बेसिकली कि अब जो भी मेरे पास वेयर, ऑर्डर बाय, लिमिट सबको एक साथ में कंबाइन करके यूज करना चाहोगे तो कैसे यूज कर सकते हो। ठीक है, तो सेम वही है जैसे कि अभी मैंने यूज किया यहाँ पे सेम सब कुछ है यहीं पे। यहाँ पे ऑर्डर बाय यूज करना चाहता हूँ और बस यहाँ पे आपको वेयर क्लॉज लिखना है, सारा चीज इसमें दो चीज हमारा ऑलरेडी ऐड है, तो यहाँ पे मैंने वेयर क्लॉज लगा दे रहा हूँ। वेयर क्लॉज में मैं दे देता हूँ कि जो मेरा नेम है वो इक्वल टू क्या हो, जैसे मान लो कि मैंने लिख दिया यहाँ पे Ashish Madhukar, तो सिर्फ वही आना चाहिए। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने Ashish Madhukar, then execute. तो जो Ashish Madhukar रिकॉर्ड होंगे सिर्फ वही आएगा, अदर देन रिकॉर्ड नहीं आएगा। अब तो मैंने कंबाइन किया, वेयर क्लॉज लगा दिया, where clause name equal to Ashish Madhukar, order by created date, day limit 20। अभी मेरे पास इसमें एक रिकॉर्ड है इसके नाम से, तो एक आ रहा है।
ठीक है, तो ये मेरा था कि सारे कंबाइन करके यूज करना है तो आप ऐसे ही कंबाइन करके जो भी आपका वेयर क्लॉज है, ऑर्डर बाय है या फिर लिमिट है, वो सारे इसको कंबाइन करके इसे यूज कर सकते हैं बेसिकली। ठीक है, अब बात करते हैं वेरिएबल। ठीक है, अब हमारा अगला टॉपिक है इसमें कि access variable in SQL query. तो SQL statement in Apex can reference Apex code variable and expression if they are preceded by a semicolon, colon basically, not semicolon, colon. The use of local variable with the SQL statement is called the bind. तो जो भी हम SQL के जो भी हम लिख रहे हैं इसमें, उसमें हम क्या देते हैं कि जो मेरा डेटा है और जो भी हमारा डेटा आ रहा है किसी आउटसाइड Apex क्लास से किसी या कोई यूआई से डेटा आ रहा है, उसकी वो हम डेटा कहाँ स्टोर करते हैं, एक वेरिएबल में, पैरामीटर में पास करते हैं। ठीक है, अब वो पैरामीटर को मुझे SOQL query में पास करना है तो कैसे यूज करेंगे, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, अब ये सारे तो हमने कर लिया, इसको करते हैं हम क्लोज अभी, और एक अब Apex क्लास क्रिएट करते हैं और उसके बारे में बात करते हैं कि कैसे हम उसको यूज करेंगे और वहां पे इसमें भी सारा कंबाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं SOQL, एक क्लास ही बना लेते हैं, ओके, और उसको हम फिर आगे जो भी हमारा होगा हम इसी में करते चलेंगे। ओके, तो ये मेरा हो गया। अब मैं यहाँ पे मेथड बनाता हूँ एक पब्लिक स्टैटिक वॉइड, यहाँ पे मैं देता हूँ आपका वेरिएबल यूज मेथड। ठीक है, अभी जो मैं यहाँ पे क्लास जो यहाँ पे मैं नेम पास कर रहा था ऐसे यहाँ से हार्ड कोडेड, अब हार्ड कोडेड ना पास करके वो डायनेमिक इसको बोलते हैं डायनेमिक कैसे कर सकते हो कि अगर कोई यूजर डेटा टाइप करेगा उसमें तो कैसे डेटा आएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक लिस्ट देखो, अगर यहाँ पे आप लिमिट लगा देते हो, ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। अगर मैं यहाँ पे सिर्फ अभी मैं दिखाता हूँ आपको एरर कब आता है, तो एरर बहुत लोगों को आता है लेकिन वो समझ नहीं पाते हैं। ठीक है, तो मैं आपको ये एरर यहाँ पे दिखाता हूँ कि कैसे एरर आता है। पहले तो SOQL को लिख लेते हैं यहाँ पे, select ID comma name comma created date, okay, comma type from account. ठीक है, अभी इसको आप एग्जीक्यूट करोगे तो एरर आएगा। ऐसे बहुत लोगों को एरर आता है, वो समझ में नहीं पाते हैं कि ऐसा क्यों। अभी मैं सिर्फ एरर दिखा रहा हूँ, अभी मैं वेरिएबल का बाइंड नहीं किया हूँ, वो बाइंड अभी बाइंड करूंगा। तो अभी मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि जब SOQL query आप लिखते हो और वो मिस्टेक कर जाते हो और आपको समझ में नहीं आता है कि एरर क्यों आ रहा है। जैसे मैं यहाँ पे अभी एक पास कर रहा हूँ, ठीक है, अभी मेरे पास एरर आएगा, तो एरर क्यों आता है इसके बारे में हम आपको एक्सप्लेन करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे एरर क्या आया मेरे पास, list has more than one row for assignment to S object. तो जब आप यहाँ पे जब यहाँ पे आपने इंस्टेंस क्रिएट किया, वो किसका किया है, अकाउंट का, ठीक है, ये लिस्ट नहीं है। तो यहाँ पे जो रिकॉर्ड आ रहा है वो आपका आ रहा है मोर देन वन रिकॉर्ड, मतलब इसमें लिस्ट ऑफ रिकॉर्ड आ रहा है। तो इसलिए ये जो वेरिएबल आपने बनाया है, इंस्टेंस बनाया है, ये आपका लिस्ट ही होना चाहिए, अदरवाइज लिस्ट नहीं होगा तो आपको एरर वही दिखाई देगा, ठीक है। अब लिस्ट कहाँ, अब इसको, अब आप अगर डेटा आप ऐसे लिखना चाहते हो, लेकिन आप चाहते हो सिर्फ एक रिकॉर्ड आए, तो उस कंडीशन में आप दे सकते हो वहां पे। जैसे मैं यहाँ पे अभी सिर्फ लिमिट लगा दूं 1, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, अगर उस SOQL query में सिर्फ एक रिकॉर्ड आ रहा है तो आप ऑब्जेक्ट में स्टोर कर सकते हो। एक रिकॉर्ड मतलब ऑब्जेक्ट, अगर मल्टीपल रिकॉर्ड आ रहा है तो इसका मतलब लिस्ट है। अब मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो ये मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा बिना किसी एरर के। तो देखिए एग्जीक्यूट हो गया, और मैंने यहाँ कोई डिबग नहीं लगाया इसलिए वो डिबग नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ पे हम डिबग लगा लेते हैं आगे के लिए भी, ठीक है। System dot debug account data, ठीक है। अब क्या होगा, ठीक है, तो जब आपको कोई स्पेसिफिक कंडीशन लगाना है और आपको चाहते हो कि सिर्फ एक ही रिकॉर्ड है, तो आपको यहाँ पे लिस्ट यूज करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ पे ऑब्जेक्ट यूज कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पे इसको यूज किया है डेटा में। अगर आप यहाँ चेक करोगे तो आपके पास रिकॉर्ड डेटा आ रहा है, कोई एरर नहीं आ रहा है, ठीक है। और जब मोर देन रिकॉर्ड डेटा आ रहा है तो वहां पे आप लिस्ट यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे हम लिमिट 1 रह देते हैं। अब वेयर क्लॉज लगाते हैं। यहाँ पे हम बनाते हैं वेरिएबल जो मेरा होगा स्ट्रिंग टाइप का, यहाँ पे मैंने पास कर दिया नेम, ठीक है। अब यहाँ पे मैं देता हूँ अपना where clause, where name equal to, then आपको वेरिएबल बाइंड करने से पहले आपको इक्वल लिखना है, then colon, उसके बाद जो भी आपका वेरिएबल है वो यहाँ पे बाइंड कर दो। तो मतलब जो आपका डेटा आ रहा है इसमें वो name equal, where name equal to name, जो आप नेम पास करोगे वही डेटा आएगा। तो आप नेम कैसा पास करोगे, यहाँ से पास करोगे, ठीक है। जब कोई आप LWC use करोगे या कोई UI lightning framework use करोगे या Apex visual force page use करोगे, तो वहां से भी आप डेटा पास करोगे, तो यहाँ पे वेरिएबल आपको नेम देना होता है। तो यहाँ पे मुझे डायरेक्टली मैं पास करता हूँ अपना नाम, ठीक है।
ओके, अब then मैं इसको एग्जीक्यूट करता हूँ तो मेरा यहाँ पे क्या है, list has no row for assignment to yes object. क्यों? क्योंकि इस मेरे अकाउंट, मैंने किस पे SOQL query लगाया है, अकाउंट पे। अगर मैं यहाँ पे अकाउंट दिखाऊं तो मेरे पास ऐसा कोई अकाउंट है ही नहीं जिसमें आशीष मधुकर के नाम से हो। तो जब ऐसा एरर आए तो आप समझ जाओ कि उस जो आप नाम पास कर रहे हो उस नाम से मेरे पास कोई रिकॉर्ड है ही नहीं। ठीक है, अगर यहाँ पे मैं देखूं तो मेरे पास कोई भी एक ऐसा नाम से रिकॉर्ड नहीं है। ठीक है, देखो अब जो नेम है मैं वो ले लेता हूँ यहाँ से, इसको कॉपी करके अब then इसको कॉल करके यहाँ पे पास करते हैं। ठीक है, अब इसको एग्जीक्यूट करो तो क्या होगा, कोई एरर नहीं आएगा, आपका सक्सेसफुली रन हो जाएगा। Then यहाँ पे जो आपका डिबग ओनली कर दो तो आपके पास देखिए डेटा आ गया, name equal to Dickinson PLC। ठीक है, तो अब आप ऐसे यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आप यहाँ पे मैं अगर आपको not use करना है तो नॉट भी लगा सकते हो यहाँ पे। ठीक है, कि not equal to this, जो भी वेरिएबल आप बाइंड करना हो, जैसे अब मैंने यहाँ पे नॉट लगा दिया तो अब यहाँ पे डेटा, क्योंकि ये जो मैं पास कर रहा हूँ वो नहीं आएगा, कोई और रिकॉर्ड लेकर आना है आपको, तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ रिकॉर्ड आएगा, तो यहाँ पे एरर आएगा आपको, वही लिस्ट वाला इशू। एरर तो नहीं आया, बट यहाँ पे मेरे सॉरी क्यों नहीं एरर आया, क्योंकि यहाँ पे मैं लिमिट लगा कर रखा हूँ पहले, ये देखो। ठीक है, अगर लिमिट हटा दूंगा तो सारे रिकॉर्ड आएंगे वहाँ पे। ठीक है, तो जब मैं अब लिमिट हटा दिया तो एग्जीक्यूट करूंगा तो मेरे पास दिखाएगा कि मोर देन रिकॉर्ड आ रहा है, आपको उसको लिस्ट यूज करना हो। जैसे अगर मैं इसको बोलूँ तो यहाँ पे आपका मोर देन वन रिकॉर्ड आ रहा है। तो इसको जब अब ऐसे एरर आए तो आपको सिंपल क्या करना है, जो आपने इंस्टेंस बनाया है इसको आप लिस्ट में कन्वर्ट कर दो, इसको लिस्ट में सेव कर दो, तो आपका ऑटोमेटिक एरर चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दो तो कोई एरर नहीं आएगा आपके पास। और यहाँ पे आप देख सकते हो सारे रिकॉर्ड जो भी आपके थे वो सारे रिकॉर्ड यहाँ पे आ जाएंगे, अदर देन जो आपने पास किया था नेम। तो ये आपका था वेरिएबल बाइंडिंग की वेरिएबल बाइंड कैसे करते हैं अपने SOQL query में। ठीक है, आगे हम अभी और हमारे पास टाइप ऑफ क्वेरी है, कैसे टाइप ऑफ क्वेरी यूज करेंगे, जैसे कि डायनेमिक क्वेरी हो गया, एग्रीगेट क्वेरी हो गया, एग्रीगेट के फंक्शन क्या क्या होते हैं, वो सारे हम आगे के में टॉपिक में डिस्कस करेंगे वन बाय वन। ठीक है, तो I hope आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे, और अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, लाइक एंड कमेंट कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन हो आप बिना हेजिटेट के हमें पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp group का लिंक भी है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे कन्वर्सेशन में आप आके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, कोई भी डाउट हो कुछ भी पूछ सकते हो।
और मिलते हैं नए वीडियो में then नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।